आज की इस वीडियो में हम जानेंगे किस तरह हम अपने डाटा ट्रांसफ़र रेट को इंक्रीज़ कर सकते हैं। डाटा ट्रांसफ़र रेट क्या है? बेसिकली हम अपने डाटे को जब कॉपी करके किसी भी पेन ड्राइव में या हार्ड ड्राइव में पेस्ट करते हैं, जो उसका, उसकी जो स्पीड है वो डाटा ट्रांसफ़र रेट है। तो इसको हम किस तरह इंक्रीज़ कर सकते हैं, चलें वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सर्च में आएंगे। सर्च पर क्लिक करने के बाद इसके बॉक्स में हमने टाइप करना है विंडोज़, या विंडोज़ फीचर भी टाइप कर सकते हैं, और टर्न विंडोज़ फीचर के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो ये बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, एक फोल्डर फाइंड आउट करना है जिसका नाम है रिमोट। तो रिमोट का जैसे ही फोल्डर हमारे पास इल्यूमिनेट होगा तो हमने क्या करना है, इसके ऊपर ऐसे टिक होगा, आपने इसको अनटिक करना है। अनटिक करने के बाद आपने ओके के बटन पर क्लिक करना है। ओके के बटन पर क्लिक करने के बाद आपने वापस बैक आना है अपने रन कमांड में और यहाँ पर टाइप करना है services dot M S C और ओके के बटन पर क्लिक करना है। तो जैसे ही ओके के बटन पर क्लिक करेंगे तो ये विंडो हमारे पास ओपन हो जाएगी। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, डब्ल्यू का बटन प्रेस करना है और फाइंड आउट करना है विंडोज़ सर्च। तो जैसे ही विंडोज़ सर्च हम फाइंड आउट कर लेंगे तो उसके ऊपर हम डबल क्लिक करेंगे। तो जैसे ही हमने फाइंड आउट कर लिया, इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मैनुअल को हमने सेट करना है ऑटोमेटिक पर, और ऑटोमेटिक करने के बाद अप्लाई ओके करना है। फिर हमने क्या करना है, कीबोर्ड से ओ का बटन प्रेस करना है और Optimize ड्राइवर जो है इसके ऊपर हमने डबल क्लिक करना है। तो जैसे ही इसको फाइंड आउट कर लेंगे, इसको भी हमने सिंपल वही मेथड है, आपने ऑटोमेटिक करना है, स्टार्ट करना है, यानी कि सर्विसेज को स्टार्ट करना है, अप्लाई करना है, ओके करना है। आपकी डाटा ट्रांसफ़र जो रेट है स्पीड का वो इंक्रीज़ हो जाएगा। इसके बाद आपने सिंपल आना है माई कंप्यूटर पर और जो भी ड्राइव है आपकी, यानी कि जो पिन ड्राइव है जिसमें आप डाटा कॉपी करना चाहते हैं, उसको आपने राइट क्लिक करके ओपन करना है, प्रॉपर्टीज़ में आना है और यहाँ पर हार्डवेयर के टैब पर क्लिक करना है। और यहाँ पर एक और आपने काम करना है, आपने यहाँ पर अपनी पिन ड्राइव को ही सिलेक्ट करना है और उसके बाद प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद ये बॉक्स ओपन हो जाएगा जेनेरिक फ्लैश ड्राइव का। तो यहाँ पर हमने क्या करना है, प्रॉपर्टीज़ में आने के बाद पॉलिसीज़ में आना है। पॉलिसीज़ के बाद आपने बेस्ट परफॉर्मेंस पर क्लिक करना है तो आपका डाटा ट्रांसफ़र रेट जो है वो इंक्रीज़ हो जाएगा। तो इस तरह आप जो झटपट से अपनी जो फाइल्स हैं उसको कॉपी पेस्ट कर सकेंगे। तो इस तरह हम देख देख सकते हैं इसको। इसके बाद आपने क्या करना है, फिर आना है अपनी ड्राइव में, यानी कि आप किसी भी ड्राइव में इसको पेस्ट करना चाहते हैं डाटा को, उसको आपने सेलेक्ट करना है, राइट क्लिक करना है और बॉटम पे आपने फाइंड आउट करना है अलाउ फाइल्स। तो इसको आपने सेलेक्ट करना है, ओके करना है और फिर अप्लाई करना है, ओके करना है। तो इसके बाद आपका जो डाटा ट्रांसफ़र रेट है वो काफ़ी इंक्रीज़ हो जाएगा।
लास्ट सेटिंग में आपसे मैं डिस्कस करूंगा कि किस तरह हम और इसकी जो स्पीड है उसको मैक्सिमाइज़ कर सकते हैं। तो सी एम डी टाइप करने के बाद रन एज ए एडमिनिस्ट्रेटिव में आएंगे तो ये विंडो हमारे पास ब्लैक सी विंडो ओपन हो जाएगी। यहाँ पर अब हमने क्या करना है, इस कमांड को हमने टाइप करना है, यानी कि जो हमारी ऑटो ट्यूनल लेवल की जो कमांड है इसको कॉपी करके पेस्ट करेंगे और इंटर करेंगे तो ओके का मैसेज हमें रिसीव होगा। इसके बाद हम अपने डाटे की ट्रांसफ़र रेट को हम चेक कर सकते हैं कि किस कदर ये इंक्रीज़ हो चुकी है। तो अभी आप देख सकेंगे इसकी जो स्पीड है वो थ्री फिफ्टी फाइव के के बी से लेके ये एम बी में थर्टी एम बी तक ये इसकी जो स्पीड है वो इंक्रीज़ हो चुकी है। तो आप इस तरह इसको मैनेज कर सकते हैं, इसकी स्पीड को बढ़ा सकते हैं। अगर इस कमांड से वर्क ना हो तो आपने इसका ऑटो ट्यूनल लेवल जो है वो नॉर्मल कर देना है, दोबारा कॉपी करना है उस कमांड को जो सेकंड कमांड है और पेस्ट करके ओके।